और मिताब बच्चन जिन्होंने फिल्मी दुनिया में वो मुकाम हासल किया जो शायद हर कोई चाहता है वो अक्सर किसी ना किसी वज़े से सुर्खियों में बने रहते हैं वैसे तो बिगबी सोशल मीडिया पर हमेशा एक्टिव रहते हैं वो रोजाना किसी ना किसी बात को लेकर ट्वीट करते रहते हैं जिसकी वज़े से वो हमेशा सुर्खिया बटोरते हैं हर बार अपने ट्वीट की वज़े से चाहे रहने वाले अपिताब बच्चन अपने ट्वीट को लेकर ट्रोल हो रहे हैं उनका ट्वीट करना उनकी मुसीबत की वज़ा बन गया है। उनका ट्वीट उनके लिए गले की हड़ी बन गया है। दरसल उने ट्वीटर पर ऐसा कुछ लिख दिया जिसका लोग जम कर मजा अकुड़ा रहे हैं। उनका ये ट्वीट महिलाओं के अंडर गार्मेंट से जुड़ा था। एक यूजर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अमिताब बच्चन का ये ट्वीट पोस्ट किया है। इस पर कई सारे रियक्शन सारे हैं। एक कमेंट है कि अगर मेरे दादा जी ने ऐसा किया होता तो मुझे बहुत शरम आती। जाए ये क्या है पुरा मामला। बिगबी ने ट्वीट किया अंग्रेजी भाशा में ब्रास सिंगुलर क्यों हैं और पैंटीज प्लूरल क्यों हैं। उनके इस ट्वीट ने सोशल मीडिया पर हंगावा बचा रखा है। अमिताब बच्चन का वाइरल हो रहा ट्वीट 2010 का बताया जा रहा है। बिगबी के इस ट्वीट को रिट्वीट करते वे एक यूजर ने लिखा आखिरकार कोई तो जरूरी सवाल पूछ रहा है। कर रहा हूं के लिए अमिताब बच्चन जल्थी नाग अश्विन के कल की 2898 एडी में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म में उनके साथ प्रभास दिपेका पादुकॉर और कमल हसन लीड रोल में नजर आएंगे। ये भारत की सबसे महंगे फिल्म होने वाली है को आखिरी बार रनवीर कपूर के साथ ब्रम्हा अस्त्र में नजर आये थे। फिर हाई इस पूरे मामले पर आपकी क्या रहा है और हमिताब बच्चन के स्ट्वीट पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता है।